सर का दूसरा चंद्ग्रेहन भाद पर पूनी मा पर 18 सितंबर को लगने जा रहा है यह आंसिक चंद्ग्रेहन होगा इसमें चंद्रमा की सत्य का एक छोटा सा हिस्सा प्रत्वी की छाया के सबसे गेहरे मध्य भाग में ढग जाता है जिसे अम्ब्रा कहा जाता है लेकिन का दूसरा चंद्ग्रेहन सब नहीं होगा आधिये बिस्तार से जानते हैं मिषू के चंद्रमा और सूर के मद्द में आज आने के कारण प्रत्वी की घ्या चंद्रमा पर पड़ती है जिसके कारण चंद्रमा पर चाया के कारण अंधिरा हो जाता है यह एक खगोली गटना है जिसके कारण इसको चन्र ग्रहन कहा गया है फिर भी हम इस ग्रहन का विसेफ रूप से विशलेशन करते हैं तो यह ग्रहन जो है तीन रासियों के उबर अफर डालने जा रहा है पहली रहेगी संबरासि, संबरासि के जो जातक हैं इनका परिवार में विवाद होगा अन्य स्थानों पर भी विवाद हो सकता है इसलिए इनको अपनी बानी पर स्वयम रखना चाहिए और बाहन जो है वह सावधानी से चलाना चाहिए दुर्गषना की भी आशंता रहेगी दूसरी है करकरासि, करकरासि के जातकों का कारिस्पल पर विवाद होगा दावसाय में घाटा हो सकता है या यह जहां नोकरी कर रहे हैं वहां इनका किसी प्रकार का विवाद हो सकता है या इनका इस्पान परिवर्टन होने के भी योग रहेंगे तीसरी है कन्यारासि, कन्यारासि के जातक हैं इनको इस ब्रहन के प्रभाव के करण स्वास्त में नरम गरम बना रहेगा इनको यही प्राकार की अत्यावाउन का भी सामना करूना पहुसकता है इनको कर्जा नहीं लेना चाहिए और किसी और गर देना भी नहीं चाहिए इनके धन अटकने के योग रहेंगे तो यह जो तीन यातक है इनको खुझे मस्तवाय मंत्र का जब करना चाहिए या किसी ब्राह्मन के लवारा महाम्रत्कुंद्य मंत्र का जब कराना चाहिए ऐसा करने से ही है दोस्तमा पुझाएगा